मधिप्रदेश की क्रिशी मंत्री कमल पटेल नवनिर्वाचित नगर परीशत सदस्यों के शपत विदी समारों में पहुँचे जहां उन्होंने कहा कि सरकार किसानों को उनके गाव में घर पहुँच सेवा से खाब दे रही है हमारी सरकार किसान भाईयों के लिए सबी सुवदाएं देने के लिए संकल पे थे इस दोरान उन्होंने क्रिशी उपज मंडी पुनासा को किसान भवन बनाने के लिए एक करोड दुपे देने की घूशना की वहीं उन्होंने राहुल गांदी की भारत जोडो यात्रा पर भी निशाना साथा कृश्यमंत्री कमल पतेल ने कहा कि कमलनाथ कॉंग्रेश सरकार के कारेकाल में किसानों का करदा मास्ट के नाम पर प्रदेश के किसान डिफॉल्टर हो गए थे जिस कारण उन्हें सहकारी सोसाइटी से खाद नहीं मिल पाता था हमारी सरकार ने इन डिफॉल्टर और इनी किसानों की चिंता करते हुए निर्ने लिया किन सभी किसानों को सहकारी सोसाइटी के माध्यम से डबल लॉक सिस्टम के तहत नगन में खाद दी जाए डिफॉल्टर और और इनी किसानों के कारण सहकारी सोसाइटी के काउंटरों पर लंबी-लंबी कतारे लग रही थी किसानों को खाद तो मिल रही थी लेकिन खाद मिलने में समय लग रहा था उन्होंने कहा किसानों की समस्या को समझते हुए हमारी सरकार ने निर्ने लिया कि अब किसानों को सोसाइटी के सेंटर पर आने की जरूरत नहीं रहेगी सरकार के अधिकारी कर्मचारी खाद लेकर किसानों के गाव उनके घर पहुंचेंगे और किसानों को खाद नगद में उपलब्द कराएंगे मंतरी पटेल ने कहा कि इस घर पहुंच सेवा से किसानों को काफी राहत मिली है और अब उन्हें समय पर खाद मिल रहा है कांगरेस ने जो डिफाल्टर किये किसान आपको करद इमाग नहीं करती है उसके कांड किसान की फाल्टर हुए तो सौसाइटी नहीं देता और आप प्रियों मसर्णापनी बुलाएंगे बलकि गाहों में प्रियों मसर्ण लेकर अधिकारी जाएंगे आपसे पैसा जाएंगे कमल पटेल ने भारत जोड़ो यातरा पर प्रश्म करते हुए राहुल गानी से पूछा है कि जब आपके नाना जवारला नहरू ने भारत को तोड़ा तो आप यह बताने का कश्च करें कि भारत जोड़ो यातरा का मतलब क्या है मंतरी पटेल ने कहा कि तुम्हारे नाना जवाला नहरू और जिन्ना ने भारत माता के दो तुकड़े किये हैं भारत तो एक ही था आपके नाना की प्रधान मंतरी पद की लालसा के कारण आज हम विभाजन का दंश जील रहे हैं पटेल ने कहा जम्मू कश्मीर में धारा 370 आपकी कॉंग्रेस लाई अलगाववाद और रातंगवाद कॉंग्रेस की शासनकाल में पंदपा सही अर्थों में आप इन सब चीजों का प्राइश्चित करने के लिए सियातरा पर निकले हैं मंत्री पटेल ने राहूल गांदी को आड़े हातों लेती हुए कहा कि राहूल गांदी मधिप्रदेश के किसान यूवा महिलक तुमें कभी मार्फ नहीं करेंगे क्योंकि तुम और तुमारी कॉंग्रेस सबसे बड़े जूटे लोगों की पार्टी है और रही बात आदर्शों की तो जो विधायक कॉंग्रेस छोड़कर भाच्पा में आए आपकी कॉंग्रेस सरकार को धक्का दिया सत्ता से हटाया वे सबी निष्टावान और इमानदार है इसलिए भाच्पा में है भारा जोड़ो यात्रा के नाम पर क्या कहा था एक दो तीन चार्ट पाँछे साथ आठ नो दस बस दस दिन में करजा माम भी किया दो लाक का तो मुक्षे मंतरी बदल दूगा लेकिन 2,5 मेने मदलगा दस दिनके बदी और इसलिए जन्ता के साथ छल्किया धोका दिया और इसलिए नारान पडले धोके भाइट पाइटी को लाग मार कर भावदी जन्ता बाइटी को साथ और भाजबा जो कहती है को करती है और आप कांगरेस औरा हों जानी जिर्टा कुछना चाहता हूं और आप लो पी बीद्ञेशैंर भारत को तोड़ा तुम्हारे ददाजी नाना जी उपन्दी जवाला नियूने वो तिन्ना ने भारत तो एक था अखंड था लेकिन सथ्टा के लोवदूप में लाबस में तुमने कहा कि प्रधान मंत्री में बढू जिर्णा ऑले ने वो खबरे जो आपके काम की है, वो खबरे जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले, हर मसले का सटीक बिशलेश्य, हम करते हैं सट्य का अनभीशान तखलनीइज आपके हफ्च्थै आप देख रहे हैं दखल न्यूल